हेलो एवरीवन, तो आज हम सीखने वाले हैं लीनियर रिकरेंस और Matrix Exponentiation के बारे में। तो कंप्लीट चीज़ हम एक ही वीडियो में कवर करने वाले हैं, जितने भी एल्गोरिदम्स एसोसिएटेड है जो आपको कंपेरेटिव programming साथ ही साथ प्लेसमेंट्स के लिए चाहिए वो सारी की सारी आपको यहाँ पे मिलेगी। साथ ही साथ मैं आपको कुछ Practice Problems भी दूंगा ताकि आप हैंड्स ऑन प्रैक्टिस कर पाओ इन सारे कंसेप्ट पे जो मैं अभी पढ़ाने वाला हूँ आपको, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको one is to one Mentorship और गाइडेंस चाहिए अपने प्लेसमेंट्स के लिए या फिर इंटर्नशिप्स के लिए या फिर जॉब स्विच करना है आपको, तो आप हमारे पास आ सकते हो। हम लोग कंप्लीट गाइडेंस देते हैं, हम लोग आपको कंप्लीट ट्रेनिंग कराते हैं इंटरव्यूज़ के लिए, साथ ही साथ हम लोग आपको रिक्रूटर्स, हायरिंग मैनेजर्स के साथ कनेक्ट करवाते हैं और रेफरल सपोर्ट भी देते हैं। तो आपको अगर one is to one Mentorship और गाइडेंस चाहिए हमारे तरफ से, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए पहले लिंक को जाके क्लिक कर सकते हो और हमारे साथ डायरेक्ट बातचीत कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। ओके, सबसे पहला जो चीज़ है जो मैं सिखाने वाला हूँ वो ये है कि अगर आपके पास दो नंबर्स है ए और बी, ठीक है, आपको बोला गया है a to the power b निकाल के देना है। आप नॉर्मली ब्रूट फोर्स मेथड में क्या सोचोगे, मैं एक लूप चला दूंगा जो b टाइम्स चलने वाला है, राइट, मैं एक लूप चला दूंगा जो b टाइम्स चलने वाला है एंड मैं a को बार बार मल्टीप्लाई करता जाऊंगा, राइट। अगर b 8 है तो मैं क्या करूंगा, एक लूप चलाऊंगा 8 का, तो 8 बार a बेसिकली मल्टीप्लाई होगा उस लूप के अंदर, राइट। ये आपका ब्रूट फोर्स लॉजिक है जो आपका ब्रेन सोचता है नॉर्मली। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो सकता है, प्रॉब्लम ये हो सकता है, लेट्स से जो b है, जो b है वो बहुत बड़ा नंबर है, ठीक है, लेट्स से ten to the power nine या फिर ten to the power ten, बहुत बड़ा नंबर है, तो इतना बार तो आप लूप चला नहीं सकते, टीएलई आ जाएगा आपको, राइट। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, हमारे पास क्या और ऑप्शंस है इस चीज़ को करने के लिए। यहाँ पे हम लोग Matrix Exponentiation यूज़ करते हैं, ठीक है, तो मैं आपको अभी दिखाने वाला हूं वो करके। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग Binary Exponentiation कर सकते हैं। Binary Exponentiation मतलब अगर मेरे पास a to the power b है, लेट्स से a मेरा 2 है, b मेरा 18 है, ठीक है, तो Binary Exponentiation का मतलब ये होता है, आप ये जो ऊपर वाला 18 है ना, मतलब जो b है बेसिकली, इसको बाइनरी में कन्वर्ट करो। 18 को बाइनरी में कन्वर्ट करोगे तो क्या आएगा? आई होप आपने बिट मैनिपुलेशन का कंप्लीट वीडियो देख लिया होगा अब तक, तो आपको कंप्लीट आइडिया हो चुका होगा कि बिट्स के साथ खेलना कैसे होता है। अगर नहीं देखा तो वो जाके पहले चेकआउट कर लो। तो 18 को बाइनरी में कन्वर्ट कैसे करते हैं, 2 यहाँ पे 9 होगा, यहाँ पे 0, यहाँ पे 4, यहाँ पे 1, यहाँ पे 2, यहाँ पे 0, यहाँ पे 1, यहाँ पे 0। तो बेसिकली 18 हमारे बाइनरी में क्या आएगा, 1 0 0 1 0, राइट। ये बेसिकली हमारा 18 है, डन है। अच्छा, अब Binary Exponentiation ये कहता है आप 2 टू द पावर 18 डायरेक्ट मत करो, आप 18 को पहले डिवाइड करो, ठीक है। 18 को डिवाइड कैसे करना है, अब आप यहाँ पे 1 0 0 1 0 देखोगे, इसको ऐसे करते हैं कि ये वाला जो है और ये वाला जो है, इसको अगर पावर में डालेंगे कितना होता है, टू द पावर ये कितना है वन, ये कितना है टू द पावर फोर, तो ये बेसिकली कितना है टू द पावर फोर मतलब sixteen, to the power one मतलब टू, तो sixteen plus two is basically equal to eighteen, right? Sixteen plus two is basically equal to eighteen. तो इस चीज को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, टू द पावर एटीन को हम लोग to the power sixteen into two to the power two भी लिख सकते हैं, right? To the power sixteen into two the power two भी लिख सकते हैं। और ये आ कहाँ से रहा है, बाइनरी से आ रहा है। जिस जिस पोजीशन पे हमारा सेट बिट है उस पोजीशन में जो बेसिकली वैल्यू होता है, इस पोजीशन में कितना वैल्यू होता है, टू होता है, इस पोजीशन में कितना वैल्यू होता है, सिक्सटीन होता है। तो वैसे ही हम डिवाइड कर रहे हैं, सिक्सटीन और टू में डिवाइड कर दिया हमने एटीन को। डन है। अच्छा, तो अब आप पूछोगे कि भैया ये हमारे प्रोसेस को इजी कैसे बनाता है, फिर भी तो हमें टू द पावर सिक्सटीन चाहिए ना, टू द पावर टू तो चाहिए ना, तो क्या हम इन लोगों के लिए फॉर लूप लगाएंगे? नहीं, फॉर लूप नहीं लगाना। यहाँ पे आप ट्रिक देखो, वन जीरो जीरो वन जीरो है, right, one zero zero one zero है, तो ये बेसिकली जीरो क्या है, ये basically to the power zero है, ये वन क्या है, टू द पावर वन है, ये जीरो क्या है, टू द पावर टू है, ये जीरो क्या है, टू द पावर थ्री है, ये वन क्या है, टू द पावर फोर है। मैं आपको बोल रहा हूँ ये जितने भी वैल्यूज है ना, मैं यहाँ पे लिखता हूँ one zero zero one zero, ये जितने भी वैल्यूज है, टू द पावर जीरो मतलब कितना होता है, वन होता है, ठीक है, टू द पावर वन मतलब टू होता है, टू द पावर टू मतलब फोर होता है, टू द पावर थ्री मतलब एट होता है, टू द पावर फोर मतलब सिक्सटीन होता है, ठीक है। ये जितने भी वैल्यूज है ना, जहां जहां सेट बिट है, जहां जहां सेट बिट है उस जगह को काउंट करना है, जहां जहां सेट बिट है उस जगह को काउंट करना है, उस जगह को अपने रिजल्टेंट में घुसाना है हमें, ठीक है। तो रिजल्टेंट हम रखेंगे एक वन फिलहाल के लिए रखेंगे, मल्टीप्लाई करना है ना हमें, मल्टीप्लिकेशन करना है तो वन रखेंगे, जीरो नहीं रख सकते, तो रिजल्टेंट वन रखेंगे। जहां जहां सेट बिट है ना, जो नीचे वैल्यू आ रहा है उसको उठाएंगे, ठीक है, जहां जहां सेट बिट है जो नीचे वैल्यू आ रहा है उसको हम लोग उठाने वाले हैं, ओके। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो वन है ना, ये जो वन है हम लोग क्या करेंगे बेसिकली, एक हमारा नीचे टू होगा, ओके, एक हमारा नीचे टू होगा, ओके। तो two basically to the power क्या बोल सकते हैं हम लोग, टू द पावर वन बोल सकते हैं, टू बेसिकली हमारा टू द पावर वन है। अब two to the power two कितना होता है, चार होता है, ठीक है, यहाँ पे चार लिख दो, डन है। टू टू द पावर फोर कितना होता है, सोलह होता है। क्या सोलह जो है वो चार का डबल है? यस, तो सोलह लिख दो। टू टू द पावर एट कितना होता है, two to the power eight basically सोलह का डबल होता है, ठीक है, two fifty six I guess, फिर टू टू द पावर सिक्सटीन कितना होता है? Two to the power sixteen will be basically two fifty six का स्क्वायर, ठीक है, टू फिफ्टी सिक्स का स्क्वायर। तो यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या, थोड़ा बहुत अगर आपको पैटर्न समझ आ रहा है तो आप कैच कर लोगे। बेसिकली मैं एक टू पहले से रखूंगा, उसको मैं डबल अप करता जाऊंगा, डबल करता जाऊंगा, डबल करता जाऊंगा, ये बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, डबल होता जाएगा, ठीक है। तो जिस जिस पोजीशन पे मेरा सेट बिट है ना, वहां पे जो भी वैल्यू आ रहा है, वहां पे जो भी वैल्यू आ रहा है यहाँ पे, इन पोजीशंस को मैं काउंट करने वाला हूँ, इन पोजीशंस को मैं अपने रिजल्टेंट में लेने वाला हूँ। तो यहाँ पे चार जो है, यहाँ पे सेट बिट है तो मैं यहाँ पे फोर करूँगा, यहाँ पे टू फिफ्टी सिक्स स्क्वायर जो है सेट बिट है तो मैं यहाँ पे टू फिफ्टी सिक्स स्क्वायर करने वाला हूँ। ये बेसिकली मेरा रिजल्टेंट होगा, जो भी है ये, ये बेसिकली मेरा रिजल्टेंट होगा, ये बेसिकली मेरा टू द पावर एटीन का वैल्यू होगा। आप जाके कैलकुलेट करके देख सकते हो। तो इस चीज़ को मैं वापस से अब रिपीट करने वाला हूँ ताकि आपको क्लैरिफाई हो जाए पूरा। तो हम लोग क्या करेंगे बेसिकली, अगर हमारे पास दो नंबर्स है ए और बी, ठीक है, लेट्स से ए हमारा टू है, बी हमारा एटीन है, तो हम लोग क्या करेंगे, फर्स्टली एटीन को पहले तो बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे। एटीन को बाइनरी में कन्वर्ट कैसे करते हैं, वापस से मैं दिखा रहा हूँ। एटीन यहाँ पे ज़ीरो आएगा, यहाँ पे चार, यहाँ पे एक आएगा, यहाँ पे दो, यहाँ पे ज़ीरो आएगा, यहाँ पे एक, यहाँ पे कितना आएगा, ज़ीरो आएगा। तो बेसिकली एटीन को कन्वर्ट करेंगे बाइनरी में तो कितना आ रहा है, one zero zero one zero, right. अच्छा, अब इन सारे बिट पोजीशंस पे बेसिकली वैल्यू कितना होता है, इन सारे बिट पोजीशंस पे बेसिकली वैल्यू कितना होता है, this is to the power zero, this is to the power one, this is to the power two, this is to the power three, this is to the power four, ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूं कि टू द पावर जीरो मतलब one, to the power one मतलब two, to the power two मतलब फोर, टू द पावर थ्री मतलब एट, टू द पावर फोर मतलब सिक्सटीन, ठीक है। मैं क्या करने वाला हूं अब, ये वैल्यूज निकालने के बाद, ये वैल्यूज निकालने के बाद जिस जिस पोजीशन पे मेरा सेट बिट है, जिस जिस पोजीशन पे मेरा सेट बिट है उनको मैं कंसिडर करने वाला हूं, ठीक है। जिन जिन पोजीशंस में मेरा सेट बिट है उनको मैं कंसिडर करने वाला हूं। तो बेसिकली मुझे इस टू को कंसिडर करना है और इस सिक्सटीन को कंसिडर करना है, राइट। तो मैं टू द पावर, ये बेसिकली क्या मैं बताना चाह रहा हूँ, मेरे को टू द पावर टू को कंसिडर करना है, मेरे को टू द पावर सिक्सटीन को कंसिडर करना है। Two the power sixteen into two the power two, two the power sixteen into two the power two is basically two the power eighteen, right. तो मेरे को ये टू द पावर सिक्सटीन और टू द पावर टू चाहिए बेसिकली। मैं क्या करूँगा, मैं एक टू यहाँ पे डालूंगा, ठीक है, मैं एक टू यहाँ पे डालूंगा, इस टू को मैं स्क्वायर करूंगा, कितना होगा, चार, जो कि टू द पावर टू के बराबर है। इस चार को मैं स्क्वायर करूंगा तो कितना होगा, सोलह, जो कि टू द पावर फोर के बराबर है। इस सोलह को मैं स्क्वायर करूंगा तो कितना होगा, टू, टू फिफ्टी सिक्स, जो कि टू द पावर एट के बराबर है। इस टू फिफ्टी सिक्स को मैं स्क्वायर करूंगा तो बेसिकली वो क्या होगा? बेसिकली वो टू the power sixteen के बराबर होगा, ठीक है? तो मैं एक टू रखूंगा, उसको स्क्वायर करता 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 सामने लेके जाऊंगा, जहां पे भी मेरा सेट बिट है उस पोजीशन को मैं कंसिडर करूंगा और अपने रिजल्टेंट में उसे मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है? तो यहाँ पे चार मल्टीप्लाई होने वाला है और 256 स्क्वायर मल्टीप्लाई होने वाला है, जो भी आएगा वो हमारा आंसर होने वाला है। यही है आपका Binary Exponentiation. ओके, इसको अब अच्छे से हम लोग कोड करके देखते हैं। ओके, कोड करने से पहले मैं और एक एग्जांपल आपको दिखा देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। लेट्स से इस बार जो हमारा ए है और बी है वो बेसिकली है three to the power let's say seventeen. Okay, three to the power seventeen है। हम लोग क्या करेंगे, पहले सेवनटीन को बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे। तो टू यहाँ पे कितना होगा, एट, यहाँ पे वन, यहाँ पे फोर, यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे टू, यहाँ पे कितना ज़ीरो, यहाँ पे वन, यहाँ पे कितना ज़ीरो। तो बेसिकली ये है हमारा बाइनरी में कन्वर्ट करने के बाद सेवनटीन। तो यहाँ पे क्या करेंगे, one zero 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 one. तो बेसिकली ये कितना वैल्यू है, ये वन कितना वैल्यू है, टू टू द पावर ज़ीरो, ये टू टू द पावर वन, ये टू टू द पावर टू, ये टू टू द पावर थ्री, ये टू टू द पावर फोर। तो टू टू द पावर ज़ीरो मतलब basically one, two to the power one मतलब two, two to the power two to the power one मतलब टू, टू टू द पावर टू मतलब फोर, टू टू the power three मतलब एट, टू टू द पावर फोर मतलब सिक्सटीन, राइट? ठीक है, तो हमें क्या करना है, ये जो नंबर्स आए हैं यहाँ पे सेट बिट कौन है, ये सेट बिट है और ये सेट बिट है। तो हमें क्या करना है basically three to the power one, three to the power one ये वाला और three to the power sixteen into three to the power sixteen, ये बेसिकली हमारा three to the power seventeen है, राइट? तो हमें इस वन और इस सिक्सटीन को कंसिडर करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, थ्री से स्टार्ट करेंगे इस बार। पहले हम लोग टू से स्टार्ट किए थे, इस बार थ्री से स्टार्ट होगा। ये थ्री का स्क्वायर कितना होगा, नाइन, ये नाइन का स्क्वायर कितना होगा, एट्टी वन, एट्टी वन का स्क्वायर कुछ होगा, फिर एट्टी वन फोर, राइट? तो basically three to the power one basically three होता है, three to the power two basically nine होता है, three to the power four basically eighty one होता है, three to the power eight basically eighty one square होता है, three to the power sixteen basically eighty one to the power four होता है, ठीक है? तो हमें एट दी एंड यही करना है, हमें इस तीन को कंसिडर करना है और इस eighty one point eighty one to the power four को कंसिडर करना है। यही हमारा रिजल्टेंट होने वाला है, ठीक है? आई होप आपको इस बार समझ आ चुका होगा कि ए का जो वैल्यू है वो बढ़ कैसे रहा है, ठीक है? अब इसको हम लोग कोड करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम लोग क्या लेंगे, दो नंबर्स इंट ए और बी लेने वाले हैं। सीन करते हैं इनको, डन है। अच्छा, अब क्या करना है, बेसिकली एक रिजल्टेंट भी लेना है हमें, रिजल्टेंट इक्वल्स टू वन होने वाला है। अच्छा, इसके बाद क्या करना था हमें, हमें बेसिकली बी को बाइनरी में कन्वर्ट करना है पहले, राइट। बी को बाइनरी में कन्वर्ट करना है, तो वाइल बी आपका ग्रेटर देन इक्वल्स टू ज़ीरो, ठीक है। जैसे हम लोग राइट शिफ्ट करते थे, बिट मैनिपुलेशन का वीडियो नहीं देखा है तो जाके देख के आओ, वरना समझ नहीं आएगा। ओके, तो बी को हमने बाइनरी में कन्वर्ट कर दिया। अब बी के हर एक बिट पोजीशन पे हमें चेक करना है कि साइंड बिट है या अनसाइंड है, मतलब सेट बिट है या फिर नॉट सेट है। तो क्या करेंगे हम लोग, इफ बी एंड वन, ठीक है, ये ग्रेटर देन ज़ीरो होता है, इसका मतलब क्या है, साइंड बिट है, मतलब सेट बिट है, राइट। तो अगर सेट बिट है, हम लोग क्या करेंगे, बेसिकली कंसिडर करेंगे ए को, राइट, कंसिडर करेंगे ए को। तो resultant equals to resultant into A होने वाला है, ठीक है। और हर बार हम लोग क्या करते हैं, ए जितना है, ए अगर दो है तो स्टार्टिंग में दो होगा, ए अगर तीन है तो स्टार्टिंग में तीन होगा। नेक्स्ट फेज के लिए ए कितना होगा, square of the initial value. अगर दो है अभी तो नेक्स्ट फेज में चार होगा, अगर तीन है अभी नेक्स्ट फेज में नौ होगा, राइट। अगर चार है अभी नेक्स्ट फेज में सोलह होगा। तो हम लोग ए को क्या करेंगे, डबल कर देंगे, मतलब डबल मतलब ए इंटू ए कर देंगे, A equals to A into A, ठीक है, डन है। और बी कैसे छोटा होगा, बी का जिस करंट डिजिट में हम लोग खड़े हैं बिट पोजीशन पे वो तो हो गया, हम नेक्स्ट बिट के लिए देखना है, तो बी इक्वल्स टू क्या करेंगे, राइट शिफ्ट वन, डन है। अच्छा, सी आउट रिजल्ट करते हैं, एंडल रिटर्न जीरो ऑलरेडी है, ठीक है। तो क्या करते हैं, पहले ए लेते हैं दो, बी लेते हैं पाँच, टू दी पावर फाइव मतलब थर्टी टू आना चाहिए, देखते करके, ठीक है, आ गया थर्टी टू। अच्छा, थ्री और थ्री और कितना देखते हैं, थ्री और फोर देखते हैं, एट्टी वन आना चाहिए, देखते हैं, एट्टी वन आ गया। थ्री और सेवनटीन देखते हैं कितना आता है, ठीक है, जो भी आ रहा है सही आ रहा है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, एक बड़े नंबर के लिए देखेंगे कि ए और बी अगर बहुत बड़े नंबर्स हुए तो फिर क्या करना पड़ेगा। ओके ओके तो ए और बी अगर बहुत बड़े नंबर्स होते हैं तो स्टोर करने के लिए हमारे पास जगह नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो बेसिकली जब भी ऐसे क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे ना तो आपको मॉड करने बोला जाएगा, ठीक है, मॉड करने बोला जाएगा आपके रिजल्टेंट को और आपके आंसर को। तो मॉड हम लोग बेसिकली करते क्या है और किससे करते हैं, मॉड बेसिकली एक प्राइम नंबर से ही हम लोग करते हैं। ओके, क्यों करते हैं, ये आपका असाइनमेंट है, जाके मेरे को कमेंट में बताओ कि मॉड हम लोग प्राइम नंबर्स के साथ ही क्यों करते हैं, प्रेफर क्यों करते हैं मॉड प्राइम नंबर्स के साथ। अच्छा, तो बेसिकली मोस्ट ऑफ द केसेस में हम one E nine plus seven use करते हैं एज अ मॉड वैल्यू, ठीक है। इसी को यूज करके हम सारे आंसर्स को या फिर जब भी कोई रिजल्ट आ रहा है उसको मॉड करते हैं, ओके। तो मॉड करने का तरीका क्या होता है, हम लोग अगर लेट्स से हम लोग अगर प्लस कर रहे हैं, ठीक है, दो बड़े नंबर्स हैं हमारे पास ए प्लस बी, ठीक है, बहुत बड़े बड़े नंबर्स हैं, इनको ऐसा सिचुएशन है कि ए और बी को प्लस करेंगे ना तो ये हो जाएगा, मतलब स्टोर नहीं कर पाएंगे। और ए और बी ठीक है सिंगल सिंगल सही है, बट उस एक्सटेंट पे पहुंच चुके हैं कि ए और बी जब भी प्लस होगा तो आउट ऑफ बाउंड चला जाएगा, मतलब हम लोग उसको स्टोर नहीं कर पाएंगे। इस केस में हम लोग क्या करते हैं basically A plus B, A plus B, बहुत लोग ऐसे करते हैं, ए प्लस बी मॉड फिर मॉड वैल्यू, मतलब one E nine plus seven, मतलब A plus B mod one E nine plus seven, बहुत लोग ये करते हैं। बट हमें एक्चुअली में करना क्या चाहिए, हमें ए मॉड, ठीक है, हमें A mod one E nine plus seven, ठीक है, plus B mod one E nine plus seven ऐसे लिखना चाहिए, ठीक है। ये हमें स्टोर करने में हेल्प करेगा एफिशिएंटली, आउट ऑफ स्टोरेज नहीं जाएगा, ठीक है, ऐसा नहीं होगा कि हम लोग स्टोर ही नहीं कर पा रहे। So this is the right procedure. A plus B mod one E nine plus seven ये एरर दे सकता है, बट ये कभी आपको एरर नहीं देगा। मल्टीप्लिकेशन फेज में क्या करना पड़ता है, अगर मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है हमें तो वहां पे क्या करना पड़ता है, let's say A into B mod one E nine plus seven, इसको बेसिकली हम लोग कैसे लिखते हैं एक्चुअली में, A mod one E nine plus seven ये हो गया into B mod one E nine plus seven, ये होल होगा mod one E nine plus seven से, ठीक है। ये प्रोसीजर होता है मल्टीप्लिकेशन करते वक्त। तो A into B mod one E nine plus seven direct नहीं लिखते, पहले ए को मॉड करते हैं one E nine plus seven से, फिर बी को मॉड करते हैं one E nine plus seven से, इन दोनों को इंटू करते हैं, फिर टोटल जो बन रहा है वो one E nine plus seven से हम लोग मॉड कर देते हैं, okay. So this is the procedure. तो हमने अभी जो कोड किया वहाँ पे हमें क्या-क्या चेंजेस करने पड़ेंगे अगर बहुत लार्ज नंबर्स आ जाए, वो एक बार देख लेते हैं। मॉड कहाँ पे हमें बेसिकली लगाना पड़ेगा, बेसिकली यही फॉर्मूला है जहाँ पे हमने मल्टीप्लाई किया था, मल्टीप्लाई अगर दो नंबर्स को किया था तो मॉड लगा दो वहाँ पे ऐसे करके, प्लस अगर दो नंबर को किया था तो प्लस ऐसे ऐसे मॉड लगा दो आप वहाँ पे, ठीक है। तो वो अब एक बार अच्छे से चेकआउट कर लेते हैं कहाँ कहाँ मॉड हमें लगाना पड़ेगा।
ओके, तो बेसिकली हमने यहाँ पे कहाँ कहाँ मल्टीप्लिकेशन किया है, एक मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे हुआ है और एक मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे हुआ है। तो सबसे पहले तो हमें एक मॉड वैल्यू लाना पड़ेगा। तो const int let's say mod equals to one E nine plus seven, ठीक है, ये हो गया। अच्छा, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, res res mod mod into into क्या करना है, a mod mod and finally finally क्या करेंगे, टोटल को मॉड कर देंगे, ठीक है, ये हो गया। सेम यहाँ पे भी होने वाला है, ठीक है, ए मॉड मॉड ये अलग रहेगा, यहाँ पे ए मॉड मॉड, ठीक है, ये भी अलग रहेगा, और टोटल जो है वो भी मॉड होगा, ठीक है, टोटल जो है वो भी मॉड होगा। तो ये बेसिकली है आपका मॉड ऑपरेशन, ठीक है, इसी को हम लोग बोलते हैं मॉड्यूलर ऑपरेशन, ठीक है, मॉड्यूलर Exponentiation इसको बोलते हैं। पहला वाला Binary Exponentiation था, ये है मॉड्यूलर Exponentiation. ओके, इसको एक बार रन करके देखते हैं चल रहा है या नहीं चल रहा है। ठीक है, इट्स वर्किंग। ओके, अब हम लोग देखने वाले हैं कि दो नंबर्स अगर हमारे पास है तो उन दोनों को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, Fast Multiplication जिसे हम बोलते हैं। मतलब ए और बी हमारे पास है तो ए इंटू बी को मल्टीप्लाई कैसे करेंगे अगर ए इंटू बी मतलब ए और बी बहुत बड़े नंबर्स है। ओके, तो वो अभी देखने वाले हैं। ओके, तो Fast Multiplication हम किसे कहते हैं, लेट्स से हमारे पास दो नंबर्स है, ठीक है, दो नंबर्स है ए और बी, ठीक है, हमें क्या करना है, ए इंटू बी करना है। ओके, तो यहाँ पे बोला ये गया है कि ए और बी जो है, ठीक है, ए और बी जो है वो less than ten to the power fifteen है, ठीक है, ए और बी जो है वो less than ten to the power fifteen है। अच्छा, तो यहाँ पे हम बाइनरी को कैसे यूज़ कर सकते हैं? पहले हमने देखा कि Binary Exponentiation में हमने ए टू द पावर बी में जो बी था उसको हमने बाइनरी में कन्वर्ट किया। यहाँ पे हम लोग बाइनरी में कैसे यूज़ कर सकते हैं ए इंटू बी करने के लिए। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे बी को आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा अगेन बाइनरी में। So A into B basically क्या होता है, अगर मैं बोलूँ two into five, it's basically equal to two plus two plus two plus two plus two, right, पांच बार दो। तो A into B will be basically A plus A plus A plus A plus A dot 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 बढ़ता जाएगा जब तक बी टाइम्स ए हमने प्लस नहीं कर दिया। अगर टू इंटू फाइव है तो पांच बार दो प्लस होगा, अगर ए इंटू बी है तो बी टाइम्स ए प्लस होगा, राइट।
तो यहाँ पे बी को हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा सबसे पहले बाइनरी में ओके सो लेट से हमारा जो ए है वो पाँच है और जो बी है वो लेट से थर्टीन है, ठीक है? तो थर्टीन को पहले ए पाँच है बी थर्टीन है, ठीक है? तो थर्टीन को पहले कन्वर्ट करो बाइनरी में तो टू यहाँ पे सिक्स यहाँ पे वन यहाँ पे थ्री यहाँ पे ज़ीरो यहाँ पे वन यहाँ पे वन ठीक है? तो वन वन ज़ीरो वन आया राइट तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि ये ये जो है, इसका वैल्यू कितना होता है? टू द पावर ज़ीरो ये टू द पावर वन ये टू द पावर टू ये to the power three right तो टू द पावर ज़ीरो मतलब one to the power one मतलब two to the power two मतलब फोर टू द पावर थ्री मतलब एट राइट तो वन जहाँ जहाँ है, ठीक है, वन जहाँ जहाँ है, उसको प्लस करना है। वन यहाँ पे है, वन यहाँ पे है, वन यहाँ पे है। मतलब इस वन, इस फोर और इस आठ को प्लस करेंगे तो क्या होगा? Eight plus four plus one कितना आएगा? बेसिकली थर्टीन आएगा, राइट? तो ये जो आठ, चार और एक है, इसको मैं यहाँ पे पाँच इंटू तेरह के जगह पुट करूँ तो क्या आएगा? फाइव इंटू थर्टीन के जगह पे, थर्टीन के जगह पे बेसिकली मैं आठ, चार और एक को पुट करता हूँ तो आठ इंटू, ठीक है, तो ये क्या होगा basically five into eight plus five into four plus five into one, right. तो ये बेसिकली मेरे को चाहिए, ये बेसिकली मेरे को चाहिए। फाइव इंटू एट करूँगा फोर्टी आएगा, फाइव इंटू फोर करूँगा ट्वेंटी आएगा, फाइव इंटू वन करूँगा फाइव आएगा। तो ये बेसिकली कितना होगा sixty five, which is thirteen into five, right. Sixty five is thirteen into five. तो मुझे ये जो आठ चार और एक आ रहा है बाइनरी को बनाने के बाद, ये मेरे को फाइव इंटू एट करना है, फाइव इंटू फोर करना है, फाइव इंटू वन करना है और ये प्लस करना है इस बार, मल्टीप्लिकेशन नहीं करना। तो रिजल्टेंट इस बार हमारा क्या रहेगा? रिजल्टेंट हमारा जीरो ही रहेगा, बिकॉज इस बार मल्टीप्लाई नहीं करना, इस बार प्लस करना। तो एक चीज़ यहाँ पे आप देखो, फाइव इंटू वन हमें कंसिडर करना है बिकॉज ये वाला जो है सेट बिट है। फाइव इंटू फोर हमें कंसिडर करना है बिकॉज ये वाला जो है सेट बिट है। फाइव इंटू एट हमें कंसिडर करना है बिकॉज ये वाला जो है सेट बिट है। इसको हम लोग कोड में कन्वर्ट कैसे करेंगे, लाइक क्या पैटर्न हमें यहाँ पे दिख रहा है, मैं आपको थोड़ा सा सूडो कोड दिखाता हूँ पहले, ठीक है। तो फाइव इंटू थर्टीन है, right, which is basically equal to eight plus four plus one. तो five into eight plus five into four plus five into one, right. तो वन यहाँ पे है, फिर आपका क्या है वन ज़ीरो वन। ये बेसिकली थर्टीन का बाइनरी फॉर्मेट है। तो हमें क्या करना है, हम क्या करेंगे, ये जो है टू द पावर ज़ीरो, ये to the power one, to the power two, to the power four, to the power three, right. So which is basically equal to one two four और एट, राइट। हम क्या करेंगे बेसिकली, सबसे पहले तो हम जो भी बी है हमारा उसको बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे। तो बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं वाइल बी ठीक है ग्रेटर देन ज़ीरो इसके बाद क्या करेंगे? डिजिट्स को एक्सट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, हर एक डिजिट को एक्सट्रैक्ट करेंगे, पहले यहाँ पे आता है। तो इफ़ बी एंड वन ठीक है इट्स ग्रेटर देन ज़ीरो मतलब ये सेट बिट है, ठीक है। अगर ऐसा हुआ, क्या करेंगे? एक रिजल्टेंट रहेगा हमारा इंट रिजल्टेंट फ़िलहाल के लिए ज़ीरो रहेगा। तो रिजल्टेंट में हम क्या प्लस करेंगे? रिजल्टेंट में हम क्या प्लस करेंगे बताओ? रिजल्टेंट फ़िलहाल के लिए ज़ीरो है, रिजल्टेंट में हम क्या प्लस करेंगे? क्या प्लस करेंगे बताओ? अच्छे से सोचो। हमारा ए जो है वो क्या है? पाँच है। हमारा ए जो है वो क्या है? पाँच है, राइट? तो हमें पहले क्या चाहिए था? हमें पहले क्या चाहिए था? फाइव इंटू वन। तो यहाँ पे अगर मैं ए को प्लस कर देता हूँ, ठीक है, लेट से ए को मैंने यहाँ पे प्लस कर दिया, रिजल्टेंट अब क्या होगा? रिजल्टेंट मेरा होगा ज़ीरो प्लस फाइव, फाइव होगा। डन है, ठीक है। चलो इस बार मैं क्या करूँगा कि a equals to a into two करूँगा। क्यों करूँगा? ए इंटू टू अगर मैं करता हूँ, ए इंटू टू अगर मैं करता हूँ, मेरा ए क्या बन जाएगा? ए कितना था? पाँच था। ए इंटू टू करूँगा, फाइव इंटू टू करूँगा, ए बन जाएगा दस। एक चीज़ अच्छे से देखो, नेक्स्ट फेज के लिए यहाँ पे तो फाइव इंटू वन है, इस फेज के लिए फाइव इंटू टू नहीं है, इस फेज के लिए फाइव इंटू टू नहीं है, है ऑब्वियसली। तो फाइव इंटू टू अगर कंसिडर मुझे करना होता, फाइव इंटू टू अगर कंसिडर मुझे करना होता, यहाँ पे अगर सेट बिट रहता, फाइव इंटू टू मुझे कंसिडर करना होता, तो ये दस मेरे को रिजल्टेंट में प्लस करना पड़ता, राइट। तो यहाँ पे ज़ीरो है तो ये दस मेरे को रिजल्टेंट में प्लस नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, पहले तो b equals to right shift one करूँगा ताकि ये वाला हट जाए, इसको मैं आ जाऊँ। यहाँ पे सेट बिट नहीं है तो अगेन हट जाएगा, यहाँ पे मैं आ जाऊँगा, ओके। और इस बीच क्या होगा, a equals to a into two होगा, मतलब ए अभी दस है तो बीस बन जाएगा, ठीक है। तो क्या फाइव इंटू फोर बीस के बराबर नहीं है? ऑब्वियसली बराबर है, फाइव इंटू फोर बीस के बराबर है। यहाँ पे सेट बिट जब आ रहा है तो बेसिकली रिजल्टेंट में क्या होगा, resultant equals to resultant plus a, मतलब five plus twenty, twenty five बन जाएगा, राइट। ए फिर क्या बनेगा, ए बन जाएगा आपका ट्वेंटी इंटू टू फोर्टी। तो फाइव इंटू एट फोर्टी के बराबर नहीं है, ऑब्वियसली है, तो फोर्टी भी यहाँ से आ गया। ये वाला बिट खत्म हो गया, यहाँ पे आ चुके हैं। अब क्या होगा, यहाँ पे अगेन सेट बिट है तो resultant equals to resultant plus है, मतलब ट्वेंटी फाइव प्लस फोर्टी होगा, तो कितना होगा, रिजल्टेंट बन जाएगा सिक्सटी फाइव, राइट। ये क्या बनेगा, फोर्टी इंटू टू एट्टी बन जाएगा, राइट। ये वाला सेट बिट चला गया, अब कुछ बचा नहीं है, तो रिजल्टेंट हमारा कितना है, सिक्सटी फाइव है, ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो ऐसे ही आपको फ्रेमिंग करना है हर एक एल्गोरिदम्स को, ओके। इसको अब अच्छे से कोड करके देखते हैं और देखते हैं कि रन कर रहा है या नहीं, एग्जीक्यूट हो रहा है या नहीं, सही आंसर आ रहा है या नहीं, ओके। ओके, तो दो नंबर्स हमें लेने हैं, इंट ए और बी।
सीन कर देते हैं इनको। ओके डन है। अब हमें क्या करना है, एक तो रिजल्टेंट रहेगा अपना, रिजल्टेंट ज़ीरो रहेगा, बी को बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो while B greater than zero, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे क्या करेंगे, इफ सेट बिट है तो if B and one greater than zero, अगर सेट बिट है तो ग्रेटर देन ज़ीरो रिजल्ट आएगा यहाँ पे। तो क्या करेंगे, क्या करेंगे, रिजल्टेंट प्लस इक्वल्स टू कितना, ए, राइट। अच्छा, ए नेक्स्ट फेज के लिए कितना होगा, A will be A into two, right. अगर सबसे पहले पाँच है, नेक्स्ट फेज में कितना कंसिडर करना पड़ेगा, five into two, next phase में कितना कंसिडर करना पड़ेगा बताओ, five into four, next phase में कितना कंसिडर करना पड़ेगा, फाइव इंटू एट, ऐसे करते करते बढ़ेगा ना। तो जो वैल्यू है five, five into two ten, five into four twenty, five into eight कितना फोर्टी। तो ये वैल्यू जो है, ए का वैल्यू जो है ये डबल अप हो रहा है बार बार, राइट। फाइव से दस, फिर दस से बीस, फिर बीस से चालीस, तो यहाँ पे हम लोग डबल कर रहे हैं, डबल अप कर रहे हैं बार बार। बी इक्वल्स टू क्या होगा, राइट शिफ्ट वन, सही है। सी आउट रिजल्टेंट एंडल कर दो। अच्छा, तो यहाँ पे देखते हैं, ए अगर पाँच है, बी अगर तेरह है, सिक्सटी फाइव आना चाहिए, ठीक है। तो सिक्सटी फाइव आ गया। अच्छा, अब मॉड को भी देख लेते हैं, यहाँ पे मॉड कैसे यूज़ होगा। प्लस है ना यहाँ पे, तो प्लस जहाँ पे करते हैं क्या करना पड़ता है, रेस प्लस ए है अगर, तो यहाँ पे क्या होगा, रेस मॉड मॉड प्लस यहाँ पे क्या करेंगे, ए मॉड मॉड और होल मॉड हमें करना पड़ेगा एक बार, राइट, होल मॉड हमें करना पड़ेगा, डन है। अच्छा, इस ए इंटू टू को क्या करना है यहाँ पे, ए इंटू टू को अगेन वही मॉड कर दो यहाँ पे, टू को तो मॉड करने की ज़रूरत है नहीं वैसे। यहाँ पे क्या करेंगे लास्ट में होल मॉड मॉड, ठीक है, डन है। अब इसको एक बार वापस से बिल्ड करके देख लेते हैं, ठीक है, चलो सही आंसर है। अच्छा, ये हो गया हमारा Fast Multiplication. अब हम लोग लास्ट में सीखने वाले हैं क्या, Matrix Exponentiation. ओके, तो वहाँ पे मूव फॉरवर्ड करते हैं अब। ओके, तो लेट्स से हम लोग फिबोनाची नंबर्स निकाल रहे हैं। तो फिबोनाची नंबर्स बेसिकली सीरीज होता कैसा है, वन, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फाइव, फिर एट, फिर आपका थर्टीन, फिर आपका ट्वेंटी वन, फिर आपका थर्टी फोर, फिर आपका फिफ्टी फाइव, फिर आपका एक सेकेंड, फिर आपका क्या होता है यहाँ पे five six seven eight eighty nine, right. और ऐसे करते करते बढ़ता रहता है, राइट। तो यहाँ पे अगर फिबोनाची नंबर मेरे को फाइंड करना पड़ेगा, लेट्स से मेरे को एनथ फिबोनाची नंबर फाइंड करना है, तो nth Fibonacci number is basically N minus one th Fibonacci number plus n minus two th Fibonacci number, right. Nth Fibonacci number is basically n minus one th Fibonacci number plus n minus two th Fibonacci number. तो हमें अगर कोई भी मैट्रिक्स दिया रहे कि ठीक है एफ ऑफ एन हमारे पास है, f of n minus one हमारे पास है, और नेक्स्ट जो हमें बनने वाला है, हम लोग बनाने वाला है, वो है f of n plus one और एफ ऑफ एन, ठीक है। मतलब बेसिकली एक वैल्यू एडिशन हो रहा है, ऊपर एफ ऑफ एन है तो यहाँ पे f of n plus one कर रहे हैं, नीचे f of n minus one है तो प्लस वन करेंगे तो एफ ऑफ एन बन जाएगा। तो इस एफ ऑफ एन और f of n minus one के साथ हमें क्या बेसिकली मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा ताकि ये आ जाए, ठीक है, ताकि ये आ जाए, क्या मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा ताकि ये आ जाए। तो basically f of n plus one जो है और एफ ऑफ एन, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं ना, f of n plus one मतलब f of n plus f of n minus one, right, और नीचे एफ ऑफ एन एन ही रखते हैं। अच्छा, तो हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि अगर आपको मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन आता है, आई होप आपने किया होगा जब आप छोटे थे, तो अगर आपको मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन आता है तो यहाँ पे करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स हमें बनाना पड़ेगा। आई होप आपको आता होगा मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ पे टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स हमें बनाना पड़ेगा। तो f of n plus f of n minus one बनाने के लिए हमें यहाँ पे वन और वन लिखना पड़ेगा, मतलब one into f of n plus one into f of n minus one. तो ये बेसिकली मेरा यहाँ पे आएगा, ठीक है। और एफ ऑफ एन बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वन और यहाँ पे जीरो, मतलब one into f of n plus zero into f of n minus one, ये मेरे को बेसिकली एफ ऑफ एन देगा, ओके। तो ये बेसिकली वो मैट्रिक्स है जिसके साथ मैं एफ ऑफ एन और f of n minus one को मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरा नेक्स्ट नंबर आ जाएगा सीरीज का, ओके, मेरा नेक्स्ट नंबर आ जाएगा सीरीज का। सो, ये जो मैट्रिक्स है इसे मैं टी नाम देता हूँ, ये जो टी मैट्रिक्स है इसे ही हमें फाइंड करना है कि ये कौन सा मैट्रिक्स है, कौन सा ऐसा मैट्रिक्स है जिसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे f of n f of n minus one से, तो हमारा सीरीज का नेक्स्ट नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ अच्छे से, अच्छा, तो यहाँ से मैं क्या देख पा रहा हूँ, T into f of n is basically f of n plus one, मतलब T into f of one क्या होगा, एफ ऑफ टू, अच्छा सही है। T into f of two कितना होगा, एफ ऑफ थ्री, सही है।
T into f of three कितना होगा? एफ ऑफ फोर, सही है। T into f of four कितना होगा? एफ ऑफ फाइव, ठीक है, चलो सही है। अब मैं एफ ऑफ फोर के जगह क्या लिख सकता हूँ? एफ ऑफ फोर बेसिकली है क्या? T into T into f of three है, right, equals to f of five. अच्छा, एफ ऑफ थ्री बेसिकली क्या है? एफ ऑफ थ्री बेसिकली ये है T into f of two है, तो T into T into T into f of two, ठीक है, okay, equals to f of five. तो यहाँ से अगर आप देखो एफ ऑफ टू मतलब second Fibonacci number, second Fibonacci number है क्या? सेकंड फिबोनाची नंबर आपका है क्या? वन, ये आपको ऑलरेडी पता है सेकंड फिबोनाची नंबर मेरा वन है। तो यहाँ से आप क्या ले सकते हो, सेकंड फिबोनाची नंबर को आप, आपको पता है सेकंड फिबोनाची नंबर आपका वन है। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, T cube into f of two equals to f of five, right. तो यहाँ पे अगर मेरा एफ ऑफ एन है, ठीक है, यहाँ पे अगर मेरा एफ ऑफ एन है, मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, टी टू दी पावर कितना लिख सकता हूँ, एन माइनस टू लिख सकता हूँ obviously, right. T to the power n minus two मैं लिख सकता हूँ। एफ ऑफ एन है यहाँ पे अगर, तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, T to the power n minus two, which is basically five minus two, which is basically three. तो यहाँ पे मुझे पता है टी क्या है, मुझे पता है टी क्या है, वन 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 जीरो। तो one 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 zero to the power n minus two मुझे बेसिकली फाइंड करना है। One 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 zero to the power n minus two मुझे बेसिकली फाइंड करना है। और एफ ऑफ टू क्या है, एफ ऑफ टू क्या है basically, f of two is basically, यहाँ से मैं अगर रिलेशन देखूं, एफ ऑफ टू क्या है, f of two is basically ऊपर एफ ऑफ टू, नीचे f of n minus one, मतलब टू माइनस वन वन, तो वो लिख देते हैं यहाँ पे। एफ ऑफ टू मतलब ऊपर एफ ऑफ टू, नीचे क्या है f of two minus one मतलब वन, और this will be f of n. F of n मतलब कितना बताओ, एफ ऑफ एन मतलब एफ ऑफ एन, नीचे f of n minus one, सही है, डन है। तो मुझे बेसिकली ये जो है T to the power n minus two यही फाइंड करना है। तो one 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 zero to the power n minus two मुझे यहाँ पे फाइंड करना है। और एफ ऑफ टू कितना होता है, f of two is basically one, Fibonacci, second Fibonacci number is one, first Fibonacci number is also one. तो यहाँ पे one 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 zero n to the, to the power n minus two equals to basically f of n और f of n minus one.
तो यहाँ से अगर मुझे ये वाला सेल एक्सप्रेशन का वैल्यू मिल गया, मतलब one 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 zero to the power n minus two, अगर ये वाला वैल्यू मुझे मिल गया तो उसको मैं वन वन और वन से मल्टीप्लाई करके बेसिकली जो भी मेरा ऊपर का वैल्यू आएगा वो मेरा एनथ फिबोनाची नंबर है, राइट। जो भी मेरा ऊपर का वैल्यू आएगा वन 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 जीरो जो मैट्रिक्स है to the power n minus two जब मुझे मिल जाएगा, उसके साथ मैं वन और वन को मल्टीप्लाई करूंगा तो ऊपर में जो भी वैल्यू आएगा, ऊपर में जो भी वैल्यू आएगा वो मेरा एनथ फिबोनाची नंबर होगा। So this is the method. ये हम अब एग्जीक्यूट कैसे करेंगे ये हमें देखना है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग एन ले लेंगे कि कौन सा हमें फिबोनाची नंबर चाहिए। ओके, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक स्ट्रक्ट बनाएंगे, ठीक है, स्ट्रक्ट बनाएंगे मैट्रिक्स। ओके, एक स्ट्रक्ट बनाएंगे मैट। इसमें हम लोग क्या करेंगे कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक साइज़ भी लेंगे, ठीक है। साइज़ फ़िलहाल के लिए हमने देखा टू क्रॉस टू का साइज़ था, राइट, तो टू ही लेंगे फ़िलहाल के लिए। कोई दूसरा क्वेश्चन है तो वहाँ पे साइज़ डिफर करेगा, तो साइज़ एक इंपॉर्टेंट टर्म है, साइज़ डिफर करेगा। थ्री क्रॉस थ्री भी हो सकता है, फोर क्रॉस फोर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। फिलहाल के लिए हमने टू क्रॉस टू देखा था, टी जो है वो टू क्रॉस टू था ना, तो इसलिए हम लोग साइज़ दो ले रहे हैं। ओके, तो एक दो क्रॉस दो का मैट्रिक्स बनेगा, इंट एम साइज साइज, ठीक है। अच्छा, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक कंस्ट्रक्टर बनाएंगे मैट। ये क्या करेगा कि जो भी हम लोग मैट्रिक्स बनाएंगे ना उसमें सारे के सारे एलिमेंट्स ज़ीरो रहेंगे इनिशियली। मीन सेट क्या करेंगे, एम जो है वो ज़ीरो रहेगा, साइज ऑफ एम, ठीक है, डन है। एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाएंगे। आइडेंटिटी मैट्रिक्स हमें क्यों चाहिए, जब हम लोग, आप यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन ही करोगे ना, Binary Exponentiation जब कर रहे थे मल्टीप्लिकेशन कर रहे थे रिजल्टेंट में, यहाँ पे भी रिजल्टेंट वन तो नहीं रहेगा ना, यहाँ पे एक मैट्रिक्स के फॉर्मेट में हमें चाहिए वन, पहले वन था, यहाँ पे हमें एक मैट्रिक्स के फॉर्मेट में चाहिए वन, तो हम लोग एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स यूज़ करेंगे। ओके, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, वॉइड एक आइडेंटिटी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होने वाला है, हमारा जो एम है, ठीक है, हमारा जो एम है, एम मैट्रिक्स है, उसके डायगोनल में सिर्फ वन होंगे, तो one zero zero one, right. तो क्या करेंगे, for int i equals to zero, i less than size, i plus plus, m at i i equals to one होगा। तो ये बेसिकली हमारा आइडेंटिटी मैट्रिक्स जो है वो बना के हमें दे देगा। अच्छा, इसके बाद हम लोग ऑपरेटर ओवरलोडिंग जो कंसेप्ट है वो यूज़ करेंगे। मतलब हमें बेसिकली दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करना है, राइट, तो उसको कैसे करेंगे वही अब हम देखने वाले हैं। तो मैट ऑपरेटर कोई भी हमारे पास मैट्रिक्स आएगा, ठीक है, कि इसके साथ मल्टीप्लाई आपको करना है आपके करंट मैट्रिक्स को, ओके। तो मैं बताने वाला हूँ ये ऑपरेटर का काम क्या है, ऑपरेटर जो मल्टीप्लाई मैंने किया है इसका काम क्या है मैं बताने वाला हूँ। तो मैट लेट्स से एक मैट्रिक्स आ रहा है हमारे पास ए, ओके। तो दो मैट्रिक्स को जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे एक रिजल्टेंट मैट्रिक्स बनेगा, तो उसको बना लेते हैं मैट रस, एक रिजल्टेंट मैट्रिक्स हमने बना लिया, ओके, सही है। तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ ये ऑपरेटर जो है ये काम कैसे करेगा, ओके। लेट्स से हमारे पास है इंट फिब इंट एन। तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग जब भी मैट्रिक्स बनाएंगे, ठीक है, लेट्स से एक मैट्रिक्स टी है, ओके, और एक मैट्रिक्स आर है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि टी, ठीक है, T equals to T into R जब भी करेंगे, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है टी और आर जो मैट्रिक्स है ना, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो। टी और आर जो मैट्रिक्स है इन दोनों को मल्टीप्लाई करो। तो ये जो ऑपरेटर है ऊपर में, ये ऑपरेटर मल्टीप्लाई का जो साइन है, ये बेसिकली यही काम करेगा। आपका एग्जिस्टिंग एक मैट्रिक्स है टी, आपके पास एक दूसरा मैट्रिक्स आ रहा है आर, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, वापस टी में भेज दो, ठीक है। इसका मतलब वही है, आपके पास एक एग्जिस्टिंग मैट्रिक्स टी है, आपके पास एक मैट्रिक्स आ रहा है आर, आप टी और आर को मल्टीप्लाई करो और वापस से टी में भेज दो। तो वही यहाँ पे हो रहा है, आपके पास एक एग्जिस्टिंग मैट्रिक्स एम है, आपके पास एक मैट्रिक्स और आ रहा है ए, आप एक रिजल्टेंट मैट्रिक्स बना रहे हो जहां पे आप एम और ए को मल्टीप्लाई करोगे और उसके वैल्यूज को स्टोर करने वाले हो बेसिकली, ठीक है। आई होप आपको यहाँ पे समझ आ चुका होगा। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, जब वहाँ पे काम करेंगे तो लिखेंगे, ओके। तो यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, फॉर बेसिकली मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन हम लोग करते कैसे, अगर हमारे पास एक मैट्रिक्स में है वन टू थ्री फोर और दूसरे मैट्रिक्स में है फाइव सिक्स सेवन एट, तो मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन होता कैसे है वैसे, one into five plus two into seven, ठीक है, one into five plus two into seven, ठीक है, ये पहले हो गया। ये हमारा लेफ्ट में रहता है, टॉप लेफ्ट में। दूसरा क्या होता है बेसिकली, दूसरा क्या होता है basically one into six two into eight, one into six plus two into eight, ठीक है, ये हो गया टॉप राइट में। अच्छा, नीचे क्या होता है बॉटम लेफ्ट में, three into five four into seven, three into five plus four into seven. अच्छा, ये हो गया बॉटम लेफ्ट में। बॉटम राइट में क्या होता है, three into six plus four into eight, ठीक है। तो ये बेसिकली आपका सीन होता है मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन का। आप इन दोनों के साथ फाइव सेवन का करते हो पहले, फिर इन दोनों के साथ सिक्स एट का करते हो, फिर आप इन दोनों के साथ फाइव सेवन का करते हो, फिर आप इन दोनों के साथ सिक्स एट का करते हो, ठीक है। यही बेसिकली Matrix Multiplication है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग रिजल्टेंट मैट्रिक्स को फिल करने वाले हैं। तो int i equals to zero, i less than size, i plus plus, for int j equals to zero, j less than size, j plus plus, और एक होगा for int k equals to zero, k less than size, k plus plus, okay. तो यहाँ पे हम लोग करने क्या वाला है अब, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, resultant of m of I J equals to M of क्या होगा, यहाँ पे plus equals to M of I K, फिर क्या होगा यहाँ पे इनटू आपका कितना होगा, ए ऑफ कितना के और जे, ओके। तो ये बेसिकली आपका जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स है वो फिल कर देगा एंड फाइनली हम रिजल्टेंट मैट्रिक्स को रिटर्न कर देंगे, ओके। डन है यहाँ तक। अच्छा, अब हम लोग फिब वाला जो आपका फंक्शन है उसको भरने वाले हैं, ओके। तो अब यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग एक मैट्रिक्स रिजल्टेंट बनाने वाले हैं, ठीक है। रिजल्टेंट को हम लोग क्या करेंगे, आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाएंगे। तो रेस डॉट आइडेंटिटी, ठीक है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन गया रेस। और हम लोग एक टी मैट्रिक्स बनाएंगे, ठीक है। तो टी को हम लोग पहले क्या करेंगे, टी डॉट एम, ठीक है, टी का जो मैट्रिक्स है टी डॉट एम, ऊपर क्या होगा, हमारा जो टी मैट्रिक्स था वो क्या था, वन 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 जीरो, राइट, वो बनाना है तो हमें, तो जीरो जीरो में साथ ही साथ क्या टी डॉट एम एट क्या जीरो वन में साथ ही साथ क्या T dot M one zero में, ठीक है, इन सारे पोजीशंस में हमारा जो वैल्यू है वो वन रहने वाला है और वन वन में जीरो रहने वाला है, तो वन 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 जीरो वो हमने बना लिया। अच्छा, एन जो है हमें कितना चाहिए था, अगर पाँच है तो थ्री चाहिए था, टी टू द पावर थ्री, उसका मतलब अगर एन है तो एन माइनस टू चाहिए, तो n equals to n minus two कर देता हूँ, डन है। अच्छा, अब हमें क्या करना है, सेम Binary Exponentiation जो किया था, पावर जो है उसको बाइनरी में कन्वर्ट करो, फिर उस पर देखो कौन सा डिजिट, अ, साइंड है, मतलब सेट बिट है, उसको कंसिडर करना है, सेम चीज़ है। तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, while n greater than zero क्या करना है यहाँ पे, यहाँ पे हम क्या करेंगे, if n and one greater than zero, इसका मतलब सेट बिट है, तो क्या करना है, रेस जो है आपका, ठीक है, res equals to res into कितना बताओ, रेस इक्वल्स टू कितना, टी होगा, राइट। फिर आप क्या करोगे, टी इंटू टी हो जाएगा, डन है। एंड फाइनली आप क्या करोगे, n equals to n right shift one, सही है यहाँ तक। लास्ट में क्या करोगे आप, आपका जो रिजल्टेंट है वो आ चुका है, राइट, रिजल्टेंट जो है वो आ चुका है। तो रिजल्टेंट का ऊपर का जो दो है उसको प्लस करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, एनथ फिबोनाची नंबर जो हमने बताया था, राइट। तो रिटर्न रेस डॉट एम, ठीक है, zero zero plus res dot M zero one, तो यही हमारा एनथ फिबोनाची नंबर है। यहाँ पे हम लोग इसको कॉल करते हैं int answer equals to fib n C out answer करके देखते हैं हो रहा है या नहीं हो रहा। तो let's say fifth Fibonacci number चाहिए जो कि बेसिकली फाइव ही होता है। ओके, यहाँ पे प्रॉब्लम है। अच्छा, यहाँ पे हम लोग मल्टीप्लाई जो साइन है वो यूज़ नहीं कर सकते, T into T into T करना पड़ेगा अलग से। ये ऑपरेटर ओवरलोडिंग जो कंसेप्ट हमने ऊपर देखा था उसके वजह से हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट बी करते हैं, बिल्ड करते हैं इसको, देखते हैं आंसर आता है या आंसर आ रहा है five. Let's say six, six Fibonacci number आपका एट होना चाहिए, देखते आता है या नहीं, एट, ठीक है। टेंथ फिबोनाची नंबर देखते आता है या नहीं, क्या होना चाहिए देखते हैं, ठीक है, फिफ्टी फाइव हो रहा है, ठीक है। तो ये है बेसिकली आपका लीनियर रिकरेंस और Matrix Exponentiation का कंसेप्ट। आई होप आपको समझ आ चुका होगा सारा का सारा एल्गोरिदम्स। कोई भी अगर डाउट है, कहीं पे भी प्रॉब्लम लग रहा है, समझ नहीं आया, वीडियो एक बार वापस से देखो, फिर भी समझ नहीं आ रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बता सकते हो, I will help you out. And, uh, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो एक लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल को। अगर one is to one Mentorship चाहिए, गाइडेंस चाहिए, प्लेसमेंट के लिए तैयारी कर रहे हो, जॉब स्विच करना है या फिर इंटर्नशिप के लिए तैयारी कर रहे हो, एक मेंटर की ज़रूरत है, प्रॉपर गाइडेंस चाहिए, प्रॉपर ट्रेनिंग चाहिए, रेफरेंस चाहिए, रिक्रूटर्स के साथ कनेक्ट करना है, हायरिंग मैनेजर के साथ कनेक्ट करना है, सारा का सारा हम लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हैं। आप हमसे डायरेक्टली आगे बातचीत कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, सबसे पहला लिंक है, जाकर चेकआउट कर सकते हो। तो मिलता है बहुत जल्द नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy and bye bye. और by the way Practice Problems देना तो भूल ही गया, तो कुछ कुछ Practice Problems आपको करने हैं सारे के सारे एल्गोरिदम्स कवर करने के बाद। तो एक ये है लीट कोड नंबर फिफ्टी, फिर आपका है लीट कोड नंबर वन एट जीरो एट, फिर आपका है लीट कोड नंबर फाइव जीरो नाइन, फिर आपका कोड फोर्सेस का ये क्वेश्चन है स्ट्रेंज फंक्शन, फिर आपका एनथ ट्रिबोनाकी नंबर वन वन थ्री सेवन लीट कोड का नंबर है, फिर आपका एस पी ओ जी से एस सी क्यू है, ये वाला आपको करना है after going through linear recurrence, ठीक है। और जो आपका Matrix Exponentiation है उसको करने के बाद ही इस पे आना है। इसके बाद आपका एस ई ई है, ये भी आपको Matrix Exponentiation करने के बाद ही आना है। एंड फाइनली आपका फीबोसम है, ये भी आपको Matrix Exponentiation करने के बाद ही आना है, लीनियर रिकरेंस करने के बाद आना है। तो ये आपके सारे के सारे प्रॉब्लम्स है, आपको डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक मिल जाएगा, प्रैक्टिस करना अच्छे से एंड बाय बाय।